हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का HimGuru Knowledge Point YouTube channel. Friends, आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी के लिए जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है Himachal Pradesh agriculture university Palampur का, चाहे वो यूजी कोर्सेज के लिए हो चाहे पीजी कोर्सेज के लिए हो। बट जो मेन फोकस हम करने वाले हैं वो यूजी कोर्सेज के लिए करने वाले हैं, जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज रहने वाले हैं, चाहे वो आपका B S C ऑनर्स में रहने वाला है, चाहे B.V.sc हो, चाहे आपका एनिमल हस्बेंड्री में हो। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, वीडियो को एंड तक देखना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब जरूर कर दें। सो, सबसे पहले दोस्तों, जो सभी कैंडिडेट्स का सवाल है कि आखिर रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि ये जो एंट्रेंस एग्जाम है एक तो काफ़ी ज़्यादा लेट कंडक्ट करवाया गया था, तो ऐसे में रिजल्ट कब तक आएगा सभी कैंडिडेट्स का यहाँ पे सवाल है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो टेंटेटिव यहाँ पे जो शेड्यूल रखा गया है यूनिवर्सिटी द्वारा, वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या कुछ यहाँ पे रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे 25 से आपका जो है वो 30 नवंबर के बीच में जो है आपका रिजल्ट आ सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है 25 से 30 नवंबर के बीच में आपका रिजल्ट आने की, ठीक है। इससे पहले आपका आ सकता है, ठीक है, बट दोस्तों 25 से 30 नवंबर के बीच आपका रिजल्ट आ जाएगा, ऐसा टेंटेटिव शेड्यूल रखा गया है। अगर कोई यहाँ पे जो है वो सर्वर में प्रॉब्लम नहीं आती है या यूनिवर्सिटी की जो प्रोसीजर में वो चेंज नहीं होता है, तो फिलहाल के लिए 25 से 30 का यहाँ पे रखा गया है ये शेड्यूल। इसके अलावा रिजल्ट का मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों यहाँ पे जो Counseling Schedule होगा वो कितनी सीट्स पर होगा, क्योंकि इस बार जो है ई डब्ल्यू एस को भी यहाँ पे रिजर्वेशन दी गई है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो B S C ऑनर्स में है वो 100 सीट्स पर ही होगा और इसमें ही जो है वो ई डब्ल्यू एस के लिए अलग से व्यवस्था की गई है, ठीक है। जो ई डब्ल्यू एस रहेगा आपका इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन रहेगी आपकी जनरल कैटेगरी की, ठीक है, तो उसमें ही ये अलग से प्रावधान किया गया है, ठीक है। तो 100 सीट्स पर, सीट्स पर जो है बी जो B S C ऑनर्स की है उसमें Counseling Schedule होगा, ठीक है। और cut off जो है मैंने आपको पिछली लास्ट वीडियो में बता दिया, अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी तो चैनल पर जाकर आप वो वीडियो देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो B.V.sc जो आपके पास जो आपके बैचलर ऑफ वेटरनरी साइंस है उसमें B.V.sc का कोर्स जो रहेगा उसमें दोस्तों 60 सीट्स पर जो आपकी काउंसलिंग जो रहेगा, ठीक है, Counseling Schedule यहाँ पे रखा गया है। इसके अलावा जो आपका एनिमल हस्बेंड्री है उसमें भी 60 सीट्स यहाँ पे रखी गई है। तो कुल मिलाकर B.V.sc एंड एनिमल हस्बेंड्री में जो है 60 60 सीट्स यहाँ पे अलॉट की गई है। और यहाँ पे अगर हम B.Sc की बात करें तो 100 सीट्स पर यहाँ Counseling Schedule रहने वाला है। तो दोस्तों ये ये रहा आपका Counseling Schedule. साथ में रिजल्ट का मैंने आपको बता दिया 25 से 30 नवंबर के बीच में रिजल्ट आ सकता है, ऐसा टेंटेटिव जो डेट शीट्स यहाँ पे जो रिजल्ट का रखा गया है, ठीक है, टेंटेटिव जो आपका रिजल्ट्स रखा गया है, ठीक है, डेट्स यहाँ पे ये रहेगी। इसके अलावा दोस्तों जो भी बाकी लेटेस्ट अपडेट आती है, ऑफिशियल अपडेट आती है, हम उसकी जानकारी आप तो देते रहेंगे। और बात रही दोस्तों अगर यहाँ पे हम करें बात पीजी कोर्सेज की, तो पीजी कोर्सेज में काफ़ी ज़्यादा कम स्टूडेंट्स ने यहाँ पे जो है वो रहे थे, तो उनकी जो रिजल्ट है वो आपका दिसंबर फर्स्ट वीक में आ सकता है, ठीक है। और यूजी का मैंने आपको फुल प्रोसेस बता दिया। इसके अलावा कट ऑफ भी आप देख लीजिए, जैसे मेरिट लिस्ट इसकी आती है पहले रिजल्ट आएगा, उसके बाद इसकी मेरिट लिस्ट बनेगी। कट ऑफ मैंने आपको बता दी कि क्या कुछ कट ऑफ रहेगी, लास्ट वीडियो में बताई है, तो वह सारा प्रोसेस इसमें फॉलो किया जाएगा। दोस्तों आज की ये थी अपडेट, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर भी करिए। धन्यवाद।